खबर लहरिया, आपकी खबर आपकी भाता ये मूर्ती का कार लगभग करीबन मुझे 18-20 बर्स के लगभग हो गया करती करती आपको ये कैसे मैसुस हुआ के हमें मूर्ती बनाना है क्यों अचानक आप कैसे अचानक बनाने लगे लगभग हम जब 7-8 बर्स के थे, चूकि हमें मालू है तो हमारी रुची है जो पढ़ाई में पढ़ने जाते थे स्कूल में तो वहाँ पे सबसे जाना में रुची हमारी कला पे थी तो वहाँ पे भी कला में हम निपण रहे, स्कूल में जैसे तो हाँ कला में आठ यश्ट बहुत निपण रहे अच्छी अच्छी मूर्तियां बना लेते थे किसी सीन को देखर के या किसी फोटो को देखर के उसको हम चाड़ पर उता लेते थे इसके बाद घर पर जो हम देते थे तो कहीं मिट्टी के कुछ बनाते रहते थे तो एक साल में आप ऐसे कितने मूर्तियां निकालते हो लगभग जैसे कोई आज गया तो लगभग 15-20 के सम्तिंग तो सम्झो ही और आ गया तो और ज्यादा भी हो जाती हैं कम भी हो जाती हैं जैसे कोई नभीन मंदर बनना हो या नभीनी करन होना है किसी की प्रतिष्टा होना है तो कम भी समझो ज्यादा भी सम्झो जैतो एक मूर्तियां कितने दिन में बना पाते हो जैसे कि अभी हमने आपको बोले नाज जी महराज की मूर्ति दरसाई है इसमें जो है एक पत्तर जो है लगवग ये पत्थर है दो फिट का दो फिट की इसकी चोणाई है और दो फिट की ही उंचाई है तो इसमें जो है तीन मूर्तियों का गिराफ दिया हुगा है गनपती जी महराज जो है बीच में बिराजमान है इस साइड जो है माता पारबती जी है इस साथ बहुलिना इस तेन मूर्तियां थstat में यह समय Сब्सक्राइब आप THE Studi यह सबताए। एक काम आपने कहां से सीखा है। यह कार माझक दंबे बहुमान वारी मईजा की देन है। ना हम कुछ जानते थे , ना कुछ मैंने सीखा है सब आशिरवाद माझक दंबे दुर्गा महरानी का है जिनके आशिरवाद से हम कार कर रहे हैं और उनी को अपना इस्त दिव मानते हैं हम हैं देश के एक मात्र ग्रामें नारीवादी निव चैनल हमारा समर्थन करें, यूटूब चैनल सस्क्राइब करें, खबरे लाइक करें और विवसाइट पर सदस बने